तो हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। जैसा कि हमने पिछली वीडियो में पढ़ा है, सब्जेक्ट क्या होता है, सब्जेक्ट कितने होते हैं और टेंस क्या होता है, टेंस का मतलब क्या होता है, टेंस कितने प्रकार के होते हैं, ये सब हम पिछली वीडियो में पढ़ चुके हैं। प्रेजेंट सिंपल टेंस भी हम पिछली वीडियो में पढ़ चुके हैं। जैसा कि यहाँ बता रहा, सिंपल प्रेजेंट टेंस का मतलब होता है ताहती है। कोई भी सेंटेंस हम बोलते हैं, कोई भी हम वाक्य बोलते हैं, उसमें लास्ट में ताहती है आता है, उसको हम प्रेजेंट सिंपल टेंस कहते हैं। जैसे मैं कॉलेज जाता हूँ, मैं क्रिकेट खेलता हूँ, मैं खाना खाता हूँ, मैं उठता हूँ, मैं बैठता हूँ, उसे हम प्रेजेंट सिंपल टेंस कहते हैं। जैसे कि एग्जांपल है, ए अपना फॉर्मूला हुआ सब्जेक्ट प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। नेगेटिव हुआ subject plus do does not plus verb का first form plus object. Question के लिए हम करते हैं डू डज आगे कर देते हैं, सब्जेक्ट प्लस वर्ब का first form plus object. Example ये दिया है, आई प्ले गेम, मैं गेम खेलता हूँ। आई प्ले गेम का मतलब हुआ मैं गेम खेलता हूँ। I do not play game का मतलब होता है मैं गेम नहीं खेलता हूँ। क्वेश्चन के लिए डू आगे करते हैं हम, डू आई प्ले गेम, क्या मैं गेम खेलता हूँ। इसका एक और है ही प्ले। अब आपको यहाँ ये याद रखना है, आई वी यू दे के साथ कुछ छेड़छाड़ नहीं करना, लेकिन ही सी इट नेम के अगर सेंटेंस बनाएंगे इस टेंस के साथ लास्ट में ता आती है तो आपको वर्ब में एस या एस लगाना पड़ेगा। जैसे आई आई प्ले गेम, मैं गेम खेलता हूँ, यहाँ पे आई प्ले गेम, मैं गेम खेलता हूँ, लेकिन यहाँ बोलना है ही प्ले गेम, तो प्ले वर्ब है, वर्ब में एस लगाना पड़ेगा। ही सी इट नेम, इनके अगर सेंटेंस बनाएंगे तो वर्ब में एस आई एस लगाना पड़ेगा, लेकिन जैसे ही डज आएगा एस आई एस हट जाता है वर्ब से। ये हम पिछली वीडियो में पढ़ चुके हैं। अब हम पढ़ने जाएंगे, यहाँ पे देखिए you play game, you do not play game, मतलब आप गेम नहीं खेलते हैं। डू यू प्ले गेम, क्या आप गेम खेलते हैं। यहाँ हमने एक चीज़ और नई जोड़ी है जो अभी तक नहीं बताया होगा, नेगेटिव और क्वेश्चन दोनों एक साथ। जैसे मैं, क्या आप क्रिकेट नहीं खेलते हो, क्या आप गेम नहीं खेलते हो, तो do you not play game, क्या आप गेम नहीं खेलते हो। Do you not play cricket, क्या आप क्रिकेट नहीं खेलते हो। क्वेश्चन भी है ये और नेगेटिव भी है। जैसे they dance in college, वे कॉलेज में डांस करते हैं। They do not dance in college, do they dance in college, क्या वे कॉलेज में डांस करते हैं। Do they not dance in college, क्या वे कॉलेज में डांस नहीं करते हैं। वैसे ही she dance at home, dance में एस इसलिए लगाया है क्योंकि ये ही सी इट नेम, ये चार सब्जेक्ट के साथ वर्ब में एस या एस हमको जोड़ना पड़ता है। She dances at home, she does not, does आ गया तो वर्ब का एस हट जाएगा। She does not dance at home, does she dance at home, इसका मतलब क्वेश्चन हो गया। क्वेश्चन के लिए डज हमने आगे कर दिया, क्वेश्चन हो गया।
Does she dance, does she not dance at home, क्या वह कॉलेज में डांस नहीं करती है? ये हम पढ़ चुके हैं पिछली वीडियो में। अब हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे रहा है रही है, प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस। इसका मतलब, समझने के लिए मतलब होता है जिस सेंटेंस में, जिस वाक्य में लास्ट में रहा है रही है आती है, या कंटिन्यू, जैसे कि मान चलो आई प्ले गेम, मैं गेम खेलता हूँ, लेकिन मुझे बोलना मैं गेम खेल रहा हूँ, अभी जो काम कर रहे हैं वहाँ हम इस टेंस का यूज करते हैं, जिसे हम कंटिन्यू बोलते हैं। प्रेजेंट, प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस बोलते हैं हम इसको, कंटिन्यूस टेंस। इसकी पहचान है रहा है, रही है, रहे हैं। इसकी पहचान है रहा है, रही है, रहे हैं। कोई भी काम जो हम अभी कर रहे हैं उसमें हम उसको बोलते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस। जैसे मैं लिख रहा हूँ, मैं पढ़ा रहा हूँ, कोई भी काम हम जो कर रहे हैं उसको बोलते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस। एग्जाम्पल, इसमें हेल्पिंग वर्ब, इसका फॉर्मूला है, इसमें हेल्पिंग वर्ब का यूज होता है, इसका फॉर्मूला है, फॉर्मूला है subject plus am is are plus verb में I N G plus object. अब देखिए helping verb am is are, ये क्या हुई हमारे हेल्पिंग वर्ब। आई के साथ आता है एम, आई के साथ हमेशा एम आएगा इसमें, और इज आता है जैसे मान चलो ही, शी, इट, नेम, इनके साथ हमेशा आता है इज, ठीक है। और अब हुआ आर, तो यू, दे, बी, इनके साथ आता है आर। सब्जेक्ट हमारा आई है, he, she, it, name, you, they, we, ये हमारे आठ सब्जेक्ट हैं। आई के साथ यू एम आएगा, ही, शी, इट, नेम के साथ इज आएगा, यू, दे, वी के साथ आर आएगा। ये हमारा इस फार्मूला का नियम है। अब हम एग्जाम्पल बनाते हैं। मान चलिए मैं english पढ़ा रहा हूँ, तो आई, मैं को क्या बोलते हैं आई, आई के साथ क्या लगता है? Am helping verb am is are ये हेल्पिंग वर्ब है। आई के साथ क्या लगता है? एम तो I am अब देखिए फॉर्मूले में क्या है? हेल्पिंग वर्ब के बाद वर्ब में I N G verb क्या है? पढ़ाना। मैं पढ़ा रहा हूँ। पढ़ाना मतलब टीच देखिए सबसे पहले सब्जेक्ट उसके बाद क्या है? हेल्पिंग वर्ब तो आई के साथ क्या लगता है? एम आई के साथ हमने क्या लगाया? एम अब क्या आ रहा है? वर्ब वर्ब क्या है यहाँ पे? मैं english पढ़ा रहा हूँ। पढ़ाना मतलब teach T E A C H teach मतलब पढ़ाना। I am teach अब वर्ब में लगा I N G तो हमने लगा I N G क्या हो गया? टीचिंग I am teaching अब english पढ़ा रहे हैं तो english हिंदी पढ़ा रहे हैं तो हिंदी। मैं english पढ़ा रहा हूँ I am teaching English I am teaching English मैं english पढ़ा रहा हूँ। I am teaching English मैं english पढ़ा रहा हूँ। इसका मतलब कैसे बनाया हमने? पहले आया सब्जेक्ट फिर हेल्पिंग वर्ब आया तो आई के साथ क्या लगता है? एम तो हमने एम लगाया। अब क्या वर्ब में I N G verb क्या है? पढ़ाना। टीच टीच में I N G लगाया टीचिंग हो गया। ऑब्जेक्ट क्या है? english मैं english पढ़ा रहा हूँ। अब इनको बनाना है हमको नेगेटिव में। तो क्या करना है? हेल्पिंग वर्ब के बाद कुछ नहीं लगाना नोट लगाना है। I am not teaching I am not teaching English I am not teaching English मैं english नहीं पढ़ा रहा हूँ। हमको बनाना है क्वेश्चन क्या मैं english पढ़ा रहा हूँ? तो क्या करना है?
हमको क्या करना है?
इसका क्वेश्चन बनाना है। क्या मैं english पढ़ा रहा हूँ? तो क्या करना है? हेल्पिंग वर्ब आगे करना है। Am am I am I teaching am I teaching English क्या मैं english पढ़ा रहा हूँ? अब हम इसको करेंगे। हमारी टीचिंग का मतलब हो गया क्या मैं english पढ़ा रहा हूँ। इसको हम बनाएँगे अब क्वेश्चन क्वेश्चन नेगेटिव दोनों एक साथ बनाते हैं तो क्या करना है? Am am I not teaching English तो देखिए प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस का मतलब होता है कोई भी काम लगातार करना, जैसे हम कर रहे हैं, जो अभी फ़िलहाल हम जो काम कर रहे हैं वहाँ पे यूज़ होता है प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस। जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ, जो काम अभी कर रहे हैं वहाँ पे यूज़ होता है प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस। इसका मतलब होता है रहा है, रही है, लास्ट में आना चाहिए आपके सेंटेंस में। तो फॉर्मूला ये है, सब्जेक्ट एम is are, ये हेल्पिंग वर्ब है, subject am is are, verb में I N G, object. I के साथ लगता है am, he she it name के साथ लगता है is, you we दे के साथ लगता है आर. तो अब हम एग्जाम्पल बनाते हैं।
आप english पढ़ रहे हो। यू, अब देखो यू के साथ क्या लगता है? आर, तो you are reading, you are reading, you are reading English, आप english पढ़ रहे हो। अब हमको बनाना है नेगेटिव, आप english नहीं पढ़ रहे हो, तो क्या करना है? यू आर, हेल्पिंग वर्ब है एम इज आर, इनके बाद नॉट लगाना है, आपका नेगेटिव बन जाएगा। जैसे you are, you are not, you are not reading, reading English, you are not reading English, आप english नहीं पढ़ रहे हो। अब आपको क्वेश्चन बनाना है, क्या आप, आप english, क्या आप english पढ़ रहे हो? क्वेश्चन करना है तो क्या करना है? हेल्पिंग वर्ब को आगे करना है। Are, are you reading English, are you reading English. अब हमको बनाना है क्वेश्चन भी, नेगेटिव क्वेश्चन बनाना है। क्या आप english नहीं पढ़ रहे हो, तो क्या करना है? कुछ नहीं करना है, यही लिखना है आर यू, आर यू के बाद नॉट लग जाएगा आपका, are you not reading English, क्या आप english नहीं पढ़ रहे हो। ये नेगेटिव भी है ये सेंटेंस और क्वेश्चन भी है। सबसे पहले are you, you are reading English, आप english पढ़ रहे हो। दूसरा हुआ नेगेटिव वाला, you are not reading English, आप english नहीं पढ़ रहे हो। अब करना है इसका क्वेश्चन। क्वेश्चन के लिए क्या करना है, जो हेल्पिंग वर्ब है एम इज आर, यहाँ पर क्या आर, आर को आगे करना है तो क्या हो जाएगा question, are you reading English, are you reading English मतलब होता है क्या आप english पढ़ रहे हो। अब हमको करना है क्वेश्चन भी करना है और नहीं वाला क्वेश्चन करना है। जैसे कि क्या आप english पढ़ रहे हो, क्या आप english नहीं पढ़ रहे हो, तो क्या करना है, are you not reading English. Clear हुआ। अब हम एक बनाते हैं ही सी इट का इज वाला, ठीक है, वह मार्केट जा रहा है, तो ही के साथ क्या यूज होता है, पहले बता ही के साथ लगेगा इज, ही इज, अब वर्ब में लगेगा I N G, he is going to market, he is going to market. अब बोलना है हमको वह मार्केट नहीं जा रहा है, तो क्या करना है, हेल्पिंग वर्ब के बाद not, he is not going to market. He is not going to market, वह मार्केट नहीं जा रहा है। अब हमको क्वेश्चन करना है, क्या वह मार्केट जा रहा है? क्वेश्चन के लिए क्या करना पड़ता है? हेल्पिंग वर्ब को आगे, is is he going, is he going to market, is he going to market, क्या वह मार्केट जा रहा है? अब हमको करना है क्या वह मार्केट नहीं जा रहा है। नेगेटिव भी और क्वेश्चन दोनों एक साथ करना, क्या करना है? Is is he not going to market, क्या वह मार्केट नहीं जा रहा है? इसका मतलब ये हुआ। तो ऐसे करके प्रेजेंट कंटिन्यूस का हम पढ़ते हैं। ये हुआ हमारा कंप्लीट। अब हमारा नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा चुका है, चुकी है कैसे पढ़ते हैं, वो नेक्स्ट वीडियो में दिखाया जाएगा। और नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी को प्रेस करें, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो मिल सके। Thank you.